कि Гलीसरीन। गुलाप जल। और कॉकनट ओयल इन तीनों को मिक्स करके मैं ये लोसन रेडी करने वाली हूँ तो आये वीडियो स्टार्ट करते हैं सो चलिए मैं अभी बनाती हूँ मैंने वन केबल स्पून लिया है हिमफली मैं मैं इन वह अबशा कि आप अपनी कॉयंटिकी के हिस्वाव से ले सकते हो आपको कितने दिन दिन फिली बनाना है इसके बाद मैं लूगे रूज वाटर कि वन टेबल स्पून कि अगर ले रहा हो ग्लीस्रीन तो आपको फैन टेबल स्पून रूज वाटर लेना है इसके बाद मैं मिक्स करोंगी इसमें कॉकन मद ओयूं कि यह मैंने 1 टेबल स्पून कोकनट ओल ले लिया है कि इसको मैं मिक्स कर दूंगी अच्छी तरसे कि याप देख सकते हो अच्छी तरसे मिक्स हो चुका है यह लो सन अच्छी तरसे रेडि हो चुका है बहुत ही इजी है और बहुत ही effective है आप इसको apply करोगे अपने हाथों पे अपने पैरों पे तो आपको खुद फर्क दिखेगा इसको आप ज्यादा quantity में भी बना के store करके रख सकते हो अभी मैं इसको थोड़ा सा बनाई हूँ आप लोगों को दिखाने के लिए वैसे मेरे पास already ये आपको इस तरह से इसको अपने हाथों पे apply करने हैं आप देख सकते हो इसके मसाज से मेरे हाथ पे जितने भी dryness थी वह सारे रिमूव हो चुके हैं सर्दियों में आप ने देखा होगा कि आपके हाथ बहुत ही ज्यादा रूख्य सुख्य हो जाते हैं dryness हो जाती है आपके आपको अप्लाई करने से आपकी ये सारी प्राब्लम्स दूर हो मिसी अखर जाएंगे फिरसे और मैंने इस हांथो में किया हुव और नमीं में इसको आपको अप्लाई किया हुआ है तो आप खुद देख सकते हो कितना ज्यादा इंदोनों हाथों में अहीं है ओ ओ врем इसको आपको अप्लाई करके अच्छे से मसाज करने है इसको आपको अप्लाई करके अच्छे से मसाज करने है see you in my next video till then bye bye take care have a good day